नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। BSssc cgl 3rd का जो आपका फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हुआ है बच्चों, इसका रिज़ल्ट कब आएगा, ठीक है, कट ऑफ कितना जाएगा, ठीक है। और जो सेकंड और थर्ड शिफ्ट के कैंडिडेट थे जो कोर्ट में जाकर मांग कर रहे थे कि भर्ती रद्द कराइए, सेकंड शिफ्ट का दोबारा पेपर होना चाहिए, थर्ड शिफ्ट का दोबारा पेपर होना चाहिए, अब उन लोग वो लोगों का क्या हो रहा है इस समय। देखिए बच्चों, आपका जो फर्स्ट शिफ्ट का यहाँ पर परीक्षा रद्द कराया गया था, उसके बाद आपका री एग्ज़ाम हुआ था, तो री एग्ज़ाम आपका हो गया था, ठीक है। अब इसका रिज़ल्ट कब आएगा, काफ़ी सारे बच्चे वेट कर रहे हैं कि रिज़ल्ट किस दिन जारी होने वाला है। तो देखिए रिज़ल्ट आपका आएगा और अप्रैल, ध्यान से सुनना, अप्रैल महीने में किस तारीख को जारी होने वाला है तो ये आपको बताऊंगा अभी। देखिए बीस से लेकर बीस से लेकर पच्चीस अप्रैल, ध्यान से सुनना, ये ऑफिशियल डेट बता रहा हूँ, ये ऑफिशियल डेट है, बीस से पच्चीस अप्रैल के बीच में आपका रिज़ल्ट किसी भी समय जारी हो सकता है। मई में रिज़ल्ट नहीं जाने वाला आपका, ठीक है। इसका रिज़ल्ट बहुत जल्द अब जारी होने वाला है। बाकी बी, बी, बिहार में काफ़ी सारा अभी भर्ती निकला है, कांस्टेबल वाला भी निकला है, बहुत सारी पोस्ट है उसमें भी। तो अगर आपने नहीं देखा है एसआई पुलिस वाला, वो भी आप नोटिफिकेशन जाके चेक कर लीजिए और अप्लाई कर लीजिए, ठीक है। बाकी bssc cgl के जितने भी एस्पिरेंट हैं, वेट कीजिए आप मिड तक, ठीक है, थर्ड वीक तक वेट कीजिए, थर्ड वीक में आपको रिज़ल्ट के रिगार्डिंग सारी चीज़ मिल जाएगी। अब बात करेंगे कट ऑफ कितना जाएगा। देखिए कट ऑफ, मैंने एक चीज़ देखी गूगल पर बहुत सारा जगह कट ऑफ लिखा है कहीं पे, पर जो एग्जैक्ट कट ऑफ है बच्चों वो क्या रहने वाला है तो ये आपके सामने मैं आज डिस्कस करूंगा। इसमें जो कट ऑफ जाएगा ना तो हाई जाने वाला है ना लो रहने वाला है। जो कट ऑफ रहेगा, रेशियो जो होगा कट ऑफ का, वो एवरेज रहेगा। एवरेज का मतलब क्या होता है, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा वो, ठीक है, मतलब मिड में रहेगा, मीडियम रहेगा। तो देखते हैं वो नंबर क्या है। पहले यूआर कैटेगरी से शुरू करेंगे। जो जनरल के अभ्यर्थी हैं, अगर आपके भी एक सौ ग्यारह से लेके एक सौ सोलह के बीच में अंक है, एक सौ ग्यारह से एक सौ सोलह के बीच में, तो आप बिल्कुल सेफ जोन में अपने आप को रख सकते हो या मान सकते हो। अब बात करेंगे वहीं पर ओबीसी वाले एस्पिरेंट की, ओबीसी वाले, ठीक है, तो इनका कट ऑफ में भी ज़्यादा अंतर नहीं होगा। आप ये मान के चलिए एक सौ चार से लेकर एक सौ नौ के बीच में अपने आप को रख सकते हो, ठीक है, ओबीसी वाले। अब वहीं पे हम बात करते हैं एससी एसटी वालों के लिए, एक सौ तीन से लेकर एक सौ सात नंबर के बीच में एससी एसटी वाले, प्लस वन माइनस वन अपना आप कर सकते हो ऊपर नीचे, ठीक है, लेकिन जो कट ऑफ का रेशियो है वो यही रहने वाला है आपका। तो I hope मैंने आपको सारी जानकारी बता दी है, result date भी बता दी, कट ऑफ भी बता दी, कट ऑफ कितनी रहेगी आपकी, ठीक है। बाकी जो भी पूछना चाहते हैं तो ग्रुप में आप ज्वाइन होकर पूछ सकते हैं हमसे।